दोस्तों, चंद्रमा के साउथ पोल पर उतरने की दौड़ में भारत और रूस दोनों बराबर बराबर चल रहे हैं। रूस का ये कहना है कि हम चंद्रमा के साउथ पोल पर अपने Luna 25 को भारत के चंद्रयान 3 से पहले उतार देंगे। आखिर उसने उसी समय अपने मून मिशन को क्यों लॉन्च किया जब भारत चंद्रमा के साउथ पोल पर सबसे पहले जाकर इतिहास रचने वाला था? क्या ये रूस की कोई साजिश है? क्या रूस भारत को नीचा दिखाना चाहता है? दोस्तों, रूस और भारत की दोस्ती भले ही अच्छी हो, लेकिन रूस का इतिहास देखा जाए तो रूस का हमेशा ही चंद्रमा पर दबदबा रहा है। रूस ने इससे पहले भी एक मून मिशन किया था जिसमें इसको सफलता भी मिली थी। रूस और अमेरिका में हमेशा ही स्पेस को एक्सप्लोर करने की रेस लगी रहती थी। दोनों देश किसी भी हाल में अपने आप को स्पेस के क्षेत्र में नंबर वन रखना चाहते थे। ऐसे में रूस को कभी नहीं बर्दाश्त होगा कि भारत रूस से पहले चंद्रमा के साउथ पोल पर जाकर दुनिया का पहला देश बने। इसलिए हमारा ये सोचना बिल्कुल गलत नहीं होगा कि रूस भारत से पहले चंद्रमा के साउथ पोल पर जाना चाहता है, इसीलिए उसने अपने मून मिशन को लॉन्च किया है। चंद्रमा के साउथ पोल पर होगी जोरदार टक्कर। उनका Luna 25 भी पहुंचा चंद्रमा के अंतिम कक्षा में। क्या चंद्रयान 3 और Luna 25 आपस में टकरा जाएंगे? दोस्तों, हमारा चंद्रयान 3 चंद्रमा के अंतिम कक्षा में प्रवेश कर चुका है और एक सौ तिरसठ गुने एक सौ तिरपन किलोमीटर की अंडाकार कक्षा में चक्कर लगा रहा है। कल यानी 17 अगस्त को प्रोपल्शन मॉड्यूल को विक्रम लैंडर से अलग कर दिया गया था। अब आगे का सफर विक्रम लैंडर को अकेले ही करना है। प्रोपल्शन मॉड्यूल चंद्रमा के 100 किलोमीटर की कक्षा में कई महीनों तक घूमता रहेगा और हमें चंद्रमा की तस्वीर शेयर करेगा। 18 और 19 अगस्त के बीच लैंडर की डीऑर्बिटिंग की जाएगी, जिसके चलते लैंडर में लगे इंजन की सहायता से लैंडर को चंद्रमा के और नजदीक लाया जाएगा, जहां से चंद्रमा की मिनिमम दूरी 30 किलोमीटर ही रह जाएगी और इसके बाद विक्रम लैंडर अपने इंजन की गति को धीमा करेगा। इसके बाद 23 अगस्त तक चंद्रमा के साउथ पोल पर सॉफ्ट लैंडिंग करके इतिहास रचेगा। अभी तक चंद्रमा पर सिर्फ 3 देश रूस, चीन और अमेरिका ने ही सॉफ्ट लैंडिंग की है। अगर हमारा चंद्रयान चंद्रमा पर सफलतापूर्वक लैंड कर जाता है तो भारत चंद्रमा पर जाने वाला चौथा देश बन जाएगा। लेकिन हमारे मून मिशन की सबसे खास बात यह है कि हमारा चंद्रयान 3 चंद्रमा के साउथ पोल पर लैंड करेगा, जहां पर अभी तक कोई भी देश अपने मून मिशन को नहीं भेजा पाया है। चंद्रमा के साउथ पोल पर लैंड करने वाला भारत पहला देश होगा। अब एक एक दिन हमारे चंद्रयान मिशन के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण है। थोड़ी सी भी चूक हमारे मिशन को फेल कर सकती है। पूरे देश की निगाहें हमारे मून मिशन पर टिकी है।
लेकिन अब वह दिन दूर नहीं है जब हमारा चंद्रयान 3 चंद्रमा के साउथ पोल पर लैंड करके इतिहास रचेगा। चंद्रयान 3 चंद्रमा से जुड़े उन सभी रहस्यों से पर्दा उठाएगा जिसे दुनिया अभी तक अनजान है। चंद्रमा की आधी सतह पर उजाला रहता है और आधी सतह पर घोर अंधेरा छाया रहता है। चंद्रयान 3 चंद्रयान 2 के क्रैश होने वाली जगह से 100 किलोमीटर की दूरी पर लैंड करेगा। चांद के इस हिस्से में सूर्य की किरणें तिरछी पड़ती हैं। यहाँ तापमान माइनस एक सौ अस्सी डिग्री सेल्सियस तक पहुँच जाता है, जिससे यहाँ पर पानी मिलने की संभावना बहुत ज़्यादा है। विक्रम लैंडर चंद्रमा की सतह पर दो हफ्तों तक रहेगा। हमारे इस मून मिशन का मकसद चंद्रमा पर पानी की खोज करना, चंद्रमा की मिट्टी और संरचना का अध्ययन करना है। चलिए अब जानते हैं कि रूस का लूना 25 कहाँ है और हमारे चंद्रयान से इसकी दूरी कितनी है और क्या हमारे चंद्रयान 3 को टक्कर तो नहीं मार देगा। हमारा चंद्रयान 3 चंद्रमा के बेहद करीब जा चुका है। चंद्रयान 3 की लैंडिंग प्रक्रिया भी शुरू कर दी गई है। आज चंद्रमा से इसकी दूरी को घटाकर 30 किलोमीटर कर दिया जाएगा, जहां से विक्रम लैंडर अपने इंजन की सहायता से अपनी स्पीड को कम करेगा, फिर धीरे धीरे चंद्रमा पर लैंड होने के लिए चंद्रमा की तरफ बढ़ता रहेगा और इसरो द्वारा निर्धारित की गई तारीख 23 अगस्त को चंद्रमा के साउथ पोल पर सफलतापूर्वक लैंड कर जाएगा। विक्रम लैंडर में लगे ट्रेसर की सहायता से लैंडर की स्पीड को कम किया जाएगा, जिससे इसे धीरे धीरे चंद्रमा की ओर ले जाया जा सके और चंद्रमा पर सॉफ्ट लैंडिंग हो सके। वहीं रूस का लूना 25 भी चंद्रमा के बेहद करीब आ चुका है। रूस के स्पेस एजेंसी का कहना है कि उसका लूना 25 चंद्रयान 3 से पहले ही चंद्रमा के साउथ पोल पर लैंड कर जाएगा और चंद्रमा के साउथ पोल पर जाने वाला दुनिया का पहला देश बन जाएगा। लेकिन हमारे इसरो के वैज्ञानिक उनकी इस मंशा को कामयाब नहीं होने देंगे। हमारे इसरो के वैज्ञानिकों का कहना है कि अब चाहे जो भी हो जाए, चाहे हमारे चंद्रयान के इंजन काम करना बंद ही क्यों न कर दें, फिर भी हम अपने चंद्रयान 3 की चंद्रमा के साउथ पोल पर सॉफ्ट लैंडिंग कर लेंगे। अपने इसरो के वैज्ञानिकों के इस जज्बे को हम सलाम करते हैं। आप सभी को क्या लगता है, क्या उनका लूना 25 हमारे चंद्रयान 3 को पीछे छोड़ देगा और चंद्रमा के साउथ पोल पर उतरकर इतिहास रच देगा? हमें कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं। तो दोस्तों अभी के लिए बस इतना ही, और यदि आपको यह वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। धन्यवाद।